हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे Mrs. Warren's Profession के बारे में। Mrs. Warren's Profession G.B. Shaw का एक प्रॉब्लम प्ले था। इस प्रॉब्लम प्ले को सबसे पहले लिखा गया 1893 में। इसके बाद इसकी परफॉर्मेंस हुई 1902 लंदन में। ये एक प्रॉब्लम प्ले था और इसीलिए ये शॉ के अनप्लीजेंट प्लेस की लिस्ट में से एक था। इस प्ले के ऊपर कैशल बायरन्स प्रोफेशन का इफेक्ट क्लियरली देखने को मिलता है। ये प्ले सोसाइटी की क्रूएल रियलिटीज को दिखाता है। इस प्ले की मेन थीम प्रोस्टिट्यूशन थी, जिसकी वजह से लॉर्ड चैम्बरलेन, जो कि ऑफिशियल लाइसेंसर थे प्लेस के, उन्होंने इस पर बैन लगा दिया था। G.B. Shaw ने अपने इस वर्क का सोर्स बताते हुए डेली क्रॉनिकल को एक लेटर लिखा था 28 अप्रैल 1898 को। इसमें उन्होंने बताया कि उनकी एक फ्रेंड थी जेनेट एचर्च, जिन्होंने उन्हें गी दी मैपसों के वर्क इविट को पढ़ने के लिए इंस्पायर किया। उनकी मीटिंग हुई थी बीट्रिस वेब के साथ, जिन्होंने इन्हें एक रियलिस्टिक वुमेन, आज की वुमेन, न्यू वुमेन के बारे में लिखने के लिए इंस्पायर किया और इसी वजह से उन्होंने Mrs. Warren's Profession लिखा। आइए जान लेते हैं इस प्ले के कैरेक्टर्स के बारे में। सबसे पहला कैरेक्टर आता है विवी वॉरेन का। विवी वॉरेन इस प्ले का मेन कैरेक्टर पोर्ट्रे करती हैं और ये 22 साल की लेडी थी, ये कॉलेज ग्रेजुएट थी और इन्हीं के अंदर हमें न्यू वुमेन का जो कैरेक्टर है वो दिखाई देता है। इनकी मदर मिसेस वॉरेन, जिनका पूरा नाम मिसेस टिटी वॉरेन था, वो एक फॉर्मर प्रोस्टिट्यूट थी और ये एक मल्टीनेशनल चेन चलाती थी ब्रॉथल्स थी यूरोप में। मिसेस एलिसन ये वही लेडी थी जिनके घर पे विवी वॉरेन रहती थी। इनके कॉटेज को एक्ट 1 और एक्ट 2 में दिखाया जाता है और उसका सीन इनके कॉटेज पर ही पोर्ट्रे किया गया है। Sir George Crofts, sir George Crofts एक ब्रिटिश बिजनेसमैन थे और ये मिसेस वॉरेन के साथ चेन ऑफ ब्रॉथल्स को चलाते थे। फ्रैंक गार्डनर ये 20 साल का लड़का था और ये रिवरेंड सैमुअल गार्डनर का बेटा था। रिवरेंड सैमुअल गार्डनर ये इंग्लैंड में एक चर्च में मिनिस्टर थे। Aunt Lizzie, Aunt Lizzie Mrs Warren की सिस्टर थी। प्रेड, प्रेड एक मिडिल एज मैन था और ये एक आर्किटेक्ट था।
क्लर्जीमैन वो पर्सन होता है जो मिसेस वॉरेन को वार्न करता है कि आप प्रोस्टिट्यूशन जैसे प्रोफेशन में इन्वॉल्व मत हो। इस प्ले में चार एक्ट होते हैं, act one, two, three and four. Act one शुरू होता है मिसेस एलिसन के कॉटेज से। विवी वॉरेन हमें मिसेस एलिसन के कॉटेज पर दिखाई देती हैं। उनसे मिलने मिस्टर प्रेड आते हैं और अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हुए बोलते हैं कि वो उनकी मदर के फ्रेंड हैं। विवी अपनी एजुकेशनल जर्नी डिस्क्राइब करते हुए प्रेड को बताती है कि उसने अपनी लाइफ में कितनी सारी मुसीबतों का सामना किया है। प्रेड इस चीज़ को समझ जाते हैं कि विवी ने आर्ट और कल्चर को कभी भी इंजॉय नहीं किया, इसलिए वो उसको ये सजेशन देते हैं कि तुम्हें आर्ट और कल्चर से दूर हो जाना चाहिए जब तक तुम उसको एंजॉय नहीं कर सकती। विवी प्रेड से अपनी मदर के प्रोफेशन के बारे में पूछते हैं, लेकिन इस चीज़ को सुनकर प्रेड परेशान हो जाते हैं और उसको कुछ भी बताने से मना कर देते हैं। मिसेस वॉरेन के प्रोफेशन के बारे में क्योंकि प्रेड बताना नहीं चाहते थे और इस चीज़ को विवी समझ जाती है, तो वो इस चीज़ को ड्रॉप कर देती है और आगे उनसे कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछती है। लेकिन जैसे ही विवी मना करती है, प्रेड अपना माइंड चेंज कर देते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि वो विवी को सब कुछ बता देंगे। प्रेड विवी को कुछ भी बताते इससे पहले ही मिसेस वॉरेन गेट पर दिखाई देती हैं सर जॉर्ज क्रॉफ्ट्स के साथ, जो कि उनके बिजनेस पार्टनर भी थे। विवी अपनी मदर को ग्रीट करने के लिए गेट पर जाती है। विवी अपनी मदर को कॉटेज के अंदर बुलाती हैं। प्रेड और क्रॉफ्ट्स दोनों अकेले रह जाते हैं। क्रॉफ्ट्स प्रेड से विवी की पैटर्निटी के बारे में पूछता है और ये पूछता है कि क्या तुम्हें उसके फादर के बारे में कुछ पता है। इसके साथ ही वो ये भी पूछता है कि तुम्हारा और मिसेस वॉरेन का रिलेशनशिप कैसा है। प्रेड इस चीज़ को आंसर करते हुए ये बोलता है कि हम दोनों का रिलेशनशिप चेस्ट है। चेस्ट का मतलब प्योर है, विदाउट किसी भी फिजिकल रिलेशनशिप के है। इसके बाद हमें फ्रैंक गार्डनर देखने को मिलते हैं। प्रेड और फ्रैंक जैसे ही घर के अंदर जा रहे होते हैं वैसे ही फ्रैंक के जो फादर थे सैमुअल गार्डनर, वो गेट पर दिखाई देते हैं और वो उनको बुलाते हैं। फ्रैंक विवी की तरफ अट्रैक्टेड हो रहा था और ये चीज़ वो अपने फादर को बताता है। उसके फादर फ्रैंक को मना कर देते हैं कि वो विवी से शादी नहीं कर सकता। फ्रैंक और उसके फादर डिस्कस करते हैं कि क्या फ्रैंक को विवी से शादी करनी चाहिए या नहीं।
क्रॉफ्ट्स, विवी और मिसेस वॉरेन कॉटेज से बाहर आ जाते हैं। जैसे ही सैमुअल गार्डनर मिसेस वॉरेन को देखते हैं, वो समझ जाते हैं कि दोनों एक दूसरे को जानते हैं, क्योंकि एक समय में सैमुअल गार्डनर मिसेस वॉरेन को लेटर लिखते थे। इसलिए दोनों एक दूसरे को पहचान तो जाते हैं, लेकिन अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करते और ना ही ये रिवील करते हैं कि दोनों पहले से ही एक दूसरे को जानते थे। यहाँ पर एक्ट वन खत्म होता है। अब शुरू होता है एक्ट टू। दूसरे एक्ट में भी हमें कॉटेज का सीन देखने को मिलता है। मिसेस वॉरेन फ्रैंक के साथ, क्रॉफ्ट्स सैमुअल गार्डनर के साथ वापस आते हैं। फ्रैंक बार बार विवी को रोमांटिकली एड्रेस कर रहा होता है, जो रिवरेंड सैमुअल गार्डनर को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। जब सब लोग बाहर चले जाते हैं, तब विवी अपनी मदर के साथ अकेली होती हैं। विवी अपनी मदर से क्वेश्चन करती है कि उसके फादर कौन हैं और उनकी उसकी मदर का प्रोफेशन क्या है। मिसेस वॉरेन अपने प्रोफेशन के बारे में तो बताने को तैयार होती हैं, लेकिन विवी के फादर के बारे में कुछ भी बताने से मना कर देती हैं। मिसेस वॉरेन ये डिस्क्लोज करती हैं कि उन्हें कौन कौन सी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, जिसकी वजह से उन्हें प्रोस्टिट्यूशन जैसा प्रोफेशन चुनना पड़ा। जब विवी को अपनी माँ की इस पॉवर्टी और उनकी कंडीशंस के बारे में पता चला तो उसे बहुत बुरा लगता है। विवी अपनी मदर की करेज और ट्रुथफुलनेस की तारीफ करती है और दोनों एक दूसरे को गुड नाइट कहते हैं और दोनों एक दूसरे के लिए ग्रेट कंपैशन और ग्रेट अफेक्शन को फील करते हैं। तो ये था एक्ट टू। अब आते हैं एक्ट थ्री की तरफ। तीसरा एक्ट शुरू होता है रिवरेंड के घर पर। हमें उनके गार्डन का सीन दिखाई देता है। रिवरेंड जिन्होंने रात में ड्रिंक किया होता है, उन्हें सुबह हैंगओवर होता है। फ्रैंक अपने फादर को ये बताता है कि उन्होंने मिसेस वॉरेन और विवी को घर पर बुलाया है और इसी वजह से उनकी मदर मिसेस गार्डनर और उसकी बहन बेसी शहर की तरफ गए हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वो मिसेस वॉरेन के साथ कोई भी मीटिंग करें। मिसेस वॉरेन और विवी उनके घर पहुंच जाते हैं। सैमुअल गार्डनर नर्वस होकर उनसे मिलने जाते हैं, लेकिन उसके बाद वो मिसेस वॉरेन और क्रॉफ्ट्स को अपने साथ ले जाते हैं। इस तरह विवी और फ्रैंक दोनों एक साथ अकेले होते हैं। फ्रैंक मिसेस वॉरेन का मजाक उड़ाता है और उन्हें एन ओल्ड रिच बुलाता है। विवी उसे समझाते हुए कहती है कि उसे उसकी मदर की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। फ्रैंक विवी के साथ फ्लर्ट कर रहा होता है। उसी समय क्रॉफ्ट्स दोनों के कन्वर्सेशन के बीच में आ जाता है और फ्रैंक को वहां से जाने के लिए बोलता है। क्रॉफ्ट्स विवी को प्रपोज करता है, लेकिन विवी उसके इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर देती है। क्रॉफ्ट्स विवी को उसकी माँ की प्रोफेशन के बारे में बताता है, जिसके बारे में वो पहले से ही सब कुछ जानती थी।
विवी वहाँ से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन क्रॉफ्ट्स उसे रोकता है और इस वजह से वो बेल बजा देती है। बेल की आवाज़ सुनकर फ्रैंक तुरंत ही वहाँ पहुँच जाता है और क्रॉफ्ट्स की तरफ अपनी राइफल पॉइंट कर देता है, लेकिन विवी उसे उसी समय रोक देती है। बाहर निकलने से पहले क्रॉफ्ट्स विवी और फ्रैंक को ये बताता है कि दोनों हाफ सिबलिंग्स हैं। ये सुनकर विवी शॉक हो जाती है और डिसगस्टेड फील करती है और तुरंत ही वहाँ से चली जाती है। तो ये था एक्ट थ्री। आइए चलते हैं एक्ट फोर की तरफ। एक्ट फोर शुरू होता है विवी के ऑफिस से लंदन में, जब फ्रैंक और विवी एक दूसरे से मिलते हैं। फ्रैंक विवी को कन्विंस करने की कोशिश करता है कि जो कुछ भी क्रॉफ्ट्स ने कहा था वो सब गलत है, लेकिन विवी इस बात को मानने से इनकार कर देती है और विवी फ्रैंक से ये कहती है कि वो उसके साथ सिर्फ भाई बहन का रिश्ता रखना चाहती है। कुछ देर के बाद प्रेट भी वहां पे पहुंच जाते हैं। प्रेट इटली जाने से पहले सबको गुड बाय करते हैं और इटली की खूबसूरती के बारे में डिस्क्राइब करना शुरू करते हैं। वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि वो चाहते थे कि विवी आर्ट और कल्चर की तरफ दोबारा आ जाए, लेकिन विवी इस बात पर नाराज हो जाती है और बोलती है कि उसे अब इन सब बातों में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। विवी फ्रैंक को अपनी मदर के प्रोफेशन के बारे में सब कुछ बता देती है और वो वहां से चली जाती है, ये बोलकर कि उसे अब किसी से भी शादी नहीं करनी है, लेकिन फिर भी वो फ्रैंक के टच में ज़रूर रहेगी। इसके बाद मिसेस वॉरेन वहां पहुंच जाती हैं। फ्रैंक मिसेस वॉरेन को बताते हैं कि उन्हें अपनी बेटी का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। मिसेस वॉरेन इस बात को सुनकर परेशान हो जाती हैं और रोने लगती हैं। उसी समय उनको विवी की आवाज़ सुनाई देती है। विवी फ्रैंक और प्रेट से वहां से चले जाने के लिए कहती है और अपनी माँ से वहां रुकने को बोलती है। विवी उन्हें बताती है कि क्रॉफ्ट्स ने उन्हें सब कुछ बता दिया है। वो अब ये जानती है कि उनकी मदर अभी भी प्रोस्टिट्यूशन के वर्क में इन्वॉल्व हैं और इसी वजह से उनका ठीक होता रिलेशनशिप भी अब सही नहीं रह सकता। मिसेस वॉरेन विवी को कन्विंस करने की कोशिश करती हैं और उसे एक लग्जूरियस लाइफ जीने के लिए कहती हैं, लेकिन विवी साफ मना कर देती है कि उसे किसी तरह की लग्जरी की कोई ज़रूरत नहीं है। फाइनली विवी मिसेस वॉरेन के साथ अपने सारे रिलेशनशिप ख़त्म कर देती है और वो उन्हें यही सजेस्ट कर देती है कि उसे उनकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। फाइनली मिसेस वॉरेन भी उसके इस डिसीजन को एक्सेप्ट कर लेती हैं और वहां से चली जाती हैं। विवी फाइनली अपने काम पर लौट जाती है।
तो ये थी इस पूरे प्ले की स्टोरी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like, share and subscribe and stay connected with Eng Lit Shelf. Thank you.